हाय गाइस तो आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊँगी koreanskincare routine जो कि बहुत इजी है हमारी Glass skin के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें यूज़ करते हैं गाइस oil cleanser. तो oil cleanser से हम 60 सेकंड्स तक के लिए अपनी स्किन पे मसाज करते हैं और उससे जो भी हमारी स्किन की डर्ट होती है, रेजिड्यू होते हैं, वो अच्छे से निकल जाते हैं। और then उसके बाद हम उसको पानी से डिज़ोल्व करके उसको वाइप ऑफ करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा वाटर बेस्ड क्लेंजिंग। तो वो जो वाटर बेस्ड क्लेंजर होता है उसको भी हम अच्छे से 60 सेकंड तक के लिए अपनी स्किन पे ऐसे मसाज देते हैं, जिससे जो भी प्रोडक्ट रेजिड्यू होता है, डर्ट होता है, एक्स्ट्रा ऑयलीनेस होती है, वो हमारी स्किन से बहुत इजीली निकल जाती है। तो अभी इसको भी रिंस करेंगे अच्छे से वाटर से और इसको भी हम अपनी स्किन को अच्छे से वाइप ऑफ कर लेंगे, जैसा कि इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं। तो अच्छे से इसने स्किन को हमने वाइप ऑफ कर लिया। एंड then next step होता है एक्सफोलिएशन। तो एक्सफोलिएशन के लिए यूज़ किया जा रहा है इसमें टोनिंग पैड। तो टोनिंग पैड बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट होता है जिसके थ्रू आपकी स्किन पे से जितना भी जो टेक्सचर्ड स्किन होती है बेसिकली वो दूर होती है और जो आपके पोर्स दिखने लगते हैं तो वो पोर्स को भी काफ़ी हद तक टेक्सचर्ड स्किन को ये जो टोनिंग पैड है मिनिमाइज कर देता है। तो आपके जो ईयर्स होते हैं उनके पीछे भी काफ़ी you know डर्ट होती है, हमारी नेक पे डर्ट होती है, वो सब इस टोनिंग पैड से ऐसे निकल जाती है। एंड then next step होता है गाइज Essence. तो Essence यहाँ पे बीन Essence यूज़ किया गया है और आप यूज़ कर सकते हैं स्नेल म्यूसिन Essence भी, जिस सारे प्रोडक्ट्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से उन प्रोडक्ट्स को परचेज कर सकते हैं ईजिली। तो आप देख पा रहे हैं कि इससे जो स्किन है उसमें एक बहुत ही सुंदर सा ग्लासी इफेक्ट आना शुरू हो गया है। एंड नेक्स्ट स्टेप होता है गाइस अब उसमें Essence के बाद में सीरम। तो सीरम अगर आप सेंटेला एशियाटिका का यूज़ करोगे तो वो बहुत बेटर होता है, बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि उससे जो हमारी स्किन है उस पे से टेक्सचर भी दूर होता है, वो सुंदर और ऐसे ग्लोई बन जाती है एकदम से। एंड then next step है गाइज मॉइस्चराइजेशन का। तो इसमें Cream यूज़ की जा रही है। आप स्नेल म्यूसिन Cream यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ये आपकी Glass skin के लिए होती है और सारी जो भी उसके ऊपर डार्क स्पॉट्स होते हैं, पिगमेंटेशन होते हैं, वो दूर होती है और स्किन ऐसी ग्लोई और सुंदर बन जाती है। Don't forget to subscribe to my channel.